हेलो डियर सब्सक्राइबर्स, मैं हूं आपकी दोस्त और स्वागत है आपका Best Care Of Pregnancy में। फ्रेंड्स, आज का ये जो वीडियो है ये बहुत मोस्ट आस्किंग क्वेश्चन पे है। आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स आते हैं कि मैम हमने relation बनाया उसके बाद हमें Bleeding हो रही है। कुछ लोग कहते हैं हमें बहुत ज़्यादा Spoting हो रही है। कुछ लोगों की Spoting दो दिन तीन दिन होके बंद हो जा रही है, तो वहीं कुछ लोगों को Bleeding होती है और वो चार से पाँच दिन सात दिन तक होती है। तो इसलिए वो बहुत परेशान है कि ये ऐसा क्यों हो रहा है, इसका क्या कारण है। कुछ लोग इसे इम्प्लांटेशन Bleeding समझ रहे हैं, तो वहीं कुछ लोग इसे मिसकैरेज समझ ले रहे हैं कि शायद हमारी प्रेगनेंसी कंसीव हुई थी और उसके बाद ये Bleeding हुई है जिसकी वजह से मिसकैरेज हो गया। तो एक्चुअल रीज़न क्या है, क्यों आपको Bleeding हो रही है, क्या ये मिसकैरेज की है या फिर ये इम्प्लांटेशन Bleeding है या फिर ये किसी बीमारी का संकेत है, क्यों हो रहा है ऐसा? आज के इस वीडियो में हम आपकी इसी प्रॉब्लम का सल्यूशन बताने जा रहे हैं। वीडियो आप सभी के लिए बेहद ख़ास है क्योंकि ये आप लोगों का मोस्ट आस्किंग क्वेश्चन है, आप लोगों के लिए ये रिक्वेस्टेड वीडियो है, तो आप लोगों की रिक्वेस्ट पे ही ये वीडियो बन रहा है। तो इसलिए प्लीज़ प्लीज़ वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। इन्फॉर्मेशन बेहद ख़ास है क्योंकि जिन्हें भी ये Bleeding हो रही है उनके लिए ये वीडियो देखना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि ये Bleeding सबको नहीं होती है, कुछ ही लोगों को होती है और क्यों होती है उसका कारण जानना ज़रूरी है। चलिए हम वीडियो स्टार्ट करते हैं। पसंद आए तो आपसे रिक्वेस्ट है कि लाइक ज़रूर करें और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, क्योंकि यहाँ पर हम आपके हर एक सवाल का जवाब देते हैं। और वीडियो को उनके साथ भी शेयर करें जो इस प्रॉब्लम को फेस कर रहे हैं। पहली बात जो होती है कि अगर आपको ये Spoting हो रही है relation बनाने के लिए बाद, तो पहला जो रीज़न होता है इसका कि अगर आप पीरियड्स के चार पाँच दिन बाद relation बना रहे हैं, तो कई बार अगर आपको Spoting हो रही है तो वो पीरियड्स में relation बनाने की वजह से हो रही है। जो पीरियड्स की जो आ, साइकिल मानी जाती है वो सात दिन की होती है। अब अगर पीरियड के आप चौथे दिन, पाँचवें दिन, छठवें दिन relation बना रहे हैं, तो पीरियड के टाइम जो विजाइना का मार्ग होता है ना, वो बहुत ज़्यादा सेंसिटिव होता है, वो बहुत ज़्यादा डेलिकेट होता है, मुलायम हो जाता है। उस टाइम पे जब उस जगह पे फोर्स पड़ता है तो क्योंकि वहाँ पे पहले से Bleeding हो चुकी है पीरियड्स की, थोड़ी बहुत जो Bleeding रुकी होती है वो नहीं हो रही होती, वो उस टाइम पे जब आप relation बनाते हैं तो वो रुकी हुई Bleeding जो है आपके सेक्स करने के बाद होनी शुरू हो जाती है। तो कई बार ये सिर्फ स्पॉट्स के रूप में होती है, तो कई बार ये हैवी Bleeding के रूप में भी एक या दो दिन हो सकती है। तो ये पहला कारण होता है कि अगर आपने पीरियड्स, आपको लगा कि मेरे तो पीरियड्स ओवर हो गए, चार दिन हो गए, पाँच दिन हो गए, लेकिन आइडियली पीरियड की जो साइकिल होती है वो सात दिन की होती है। इस ड्यूरेशन में आपने relation बनाया तो हो सकता है कि आपको हल्की फुल्की Spoting हो। ज़्यादा Bleeding होने के चांसेस नहीं होते हैं इस केस में, सिर्फ Spoting ही होती है, क्योंकि थोड़ी बहुत जो रुका हुआ ब्लड होता है वो उस टाइम पे वेजाइना के सॉफ्ट होने की वजह से वो आने लगता है।
दूसरा जो रीज़न होता है relation बनाने के बाद Spoting होने का, कि अगर आप relation अपने ओवुलेशन टाइम पे बना रहे हैं। ओवुलेशन टाइम जो एक ख़ास समय होता है जब एग ओवरी से निकल के फैलोपियन ट्यूब में आता है, इस टाइम पे जो वजाइना है उससे स्टिकी डिस्चार्ज होता है वाइट कलर का, जिसकी वजह से वजाइना बहुत सॉफ्ट होती है, लचीली होती है। बच्चेदानी का मुंह उस समय खुला होता है जब ओवुलेशन का समय होता है। अगर आप relation अपने ओवुलेशन टाइम पे बना रहे हैं, आप बहुत अच्छे से वाकिफ़ हैं कि ये मेरा ओवुलेशन टाइम है, उस पर आप relation बना रहे हैं, तो ये आपके ओवुलेशन डिस्चार्ज हो सकता है, ओवुलेशन Spoting हो सकती है। इससे पहले भी मैंने बहुत पहले एक वीडियो ओवुलेशन Spoting पे बनाया भी था, जिसमें मैंने ओवुलेशन Spoting के बारे में डिटेल से समझाया है। ओवुलेशन Spoting आपके ओवुलेशन टाइम पे होती है। ओवुलेशन टाइम जो है वो एक हफ्ते का समय होता है, जिसमें अल्टरनेट डेज पे अगर आप relation बनाते हैं तो आपके प्रेग्नेंट होने के चांसेस 90% ज़्यादा होते हैं। इस टाइम पे relation बनाने से कुछ महिलाओं को Spoting भी होती है, ये ब्राउन कलर की भी होती है, रेड कलर की होती है, लेकिन हाँ ये हैवी ब्लीडिंग नहीं होती है। अगर आपको हैवी ब्लीडिंग हो रही है तो वो ओवुलेशन Spoting नहीं होगी। ओवुलेशन Spoting जो होती है वो सिर्फ स्पॉट्स होते हैं, वो हैवी ब्लीडिंग नहीं होती है। तो दूसरी बात यही है कि अगर आपने relation अपने ओवुलेशन टाइम पे बनाया है तो क्योंकि वजाइना बहुत सॉफ्ट है, लचीली है, बच्चेदानी का मुंह खुला हुआ है उस समय, तो relation बनाते समय जो फोर्स पड़ रहा है उसकी वजह से वो स्पॉट्स आ रहे हैं। तो उसमें भी कोई चिंता की बात नहीं होती है, वो थोड़े बहुत स्पॉट्स आते हैं, एक दिन आ सकते हैं, दो दिन आ सकते हैं और वो ठीक हो जाते हैं। और ये सबको नहीं होता है, हर महिला इसका एक्सपीरियंस नहीं करती हैं, चार में से दो महिलाओं को ही ये एक्सपीरियंस होता है। तीसरा जो रीज़न होता है Spoting होने का, अगर आप relation बना रहे हैं अपने पीरियड डेट आने के पहले, तो अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रही हैं, आपने प्रेगनेंसी के लिए ट्राई किया हुआ है, आप वेट कर रहे हैं अपने पीरियड्स मिस होने का, तो अगर आप प्री पीरियड्स आने से पहले relation बना रहे हैं तो हो सकता है कि आपका सक्सेसफुल इम्प्लांटेशन हो गया हो और उस टाइम पे आपने relation बनाया है, जिस वजह से आपकी ब्लीडिंग शुरू हुई है और आपकी Spoting हो रही है। इसलिए मैं हमेशा मना करती हूँ कि अगर आप प्रेगनेंसी के लिए ट्राई कर रहे हैं तो पीरियड्स मिस होने से पहले relation मत बनाइए। आप आपके जो पीरियड्स आने का समय है उससे एक हफ्ते पहले relation बनाना बंद कर दीजिए, क्योंकि फिर ये जो टाइम होता है ये इम्प्लांटेशन फेज़ होता है। यहाँ पे आपका इम्प्लांटेशन का प्रोसेस चल रहा होता है पीरियड्स आने के जो एक हफ्ते पहले का समय होता है। तो इस टाइम पे relation सेक्स अवॉइड करना चाहिए, क्योंकि इस टाइम पे मिसकैरेज होने के चांसेस होते हैं, क्योंकि जो भ्रूण है, जो एम्ब्रियो है, वो अपने आप को यूट्रस की लाइनिंग से चिपकाने की कोशिश कर रहा है। उस टाइम पे आप relation बनाएंगे तो वो अपने आप को वहाँ ठीक से अटैच नहीं कर पाएगा, वो वहाँ से डिटैच हो जाएगा, या फिर हो सकता है कि आपका प्रेगनेंसी टेस्ट पॉजिटिव आ जाए, फिर उसके बाद ब्लीडिंग हो जाए, क्योंकि वो वहाँ पर ठीक से अटैच नहीं हो पाया था आपके relation बनाने की वजह से। तो इसलिए जो पीरियड्स मिस होने से पहले का जो एक हफ्ते का समय, इस टाइम पे relation ना बनाए।
अगर आपने इस टाइम पे relation बनाया तो हो सकता है वो Spoting मिसकैरेज की हो या फिर एम्ब्रियो जो है वो अटैच नहीं हो पाया, इस वजह से वहाँ पर Spoting शुरू हो गई हो। ये तीसरा रीज़न होता है। चौथा रीज़न होता है कि अगर आपके सेक्स में के दौरान बहुत ज़्यादा आपको दर्द होता है, आप अनकंफर्टेबल बहुत ज़्यादा फील करते हैं, जलन होती है और उसके बाद relation बनाने के बाद आपको अब Bleeding होने लगती है और वो Bleeding नॉर्मल नहीं है, ज़्यादा हो रही है, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन वो हो ही रही है, तो फिर ये किसी बीमारी का संकेत है। ये बीमारी एंडोमेट्रियोसिस हो सकती है, बच्चेदानी में सूजन की वजह से हो सकती है, यूट्रस में गांठ की वजह से हो सकती है। तो अगर आपको relation बनाने के बाद बहुत ज़्यादा दर्द है, जलन है, relation बनाने के दौरान भी आपको ये सब चीज़ें फील होती हैं और relation के बाद आपको Bleeding बहुत ज़्यादा फील होती है, पाँच दिन, छः दिन, सात दिन वो बंद चलती रहती है, बंद नहीं होती, तो ये फिर किसी बीमारी का संकेत है। ना तो ये ओवुलेशन Spoting है, ना ये पीरियड्स के बाद की Spoting है और ना ही ये इम्प्लांटेशन Spoting है। ये Bleeding है आपकी, ये किसी बीमारी का संकेत है। इसके लिए आप डॉक्टर से ज़रूर कंसल्ट करें, अपनी जांच करवाएं, अल्ट्रासाउंड करवाएं, उससे आपको रीज़न फाइंड आउट हो जाएगा कि ये Bleeding का कारण क्यों है। बाकी जो सिर्फ Spoting होती है वो आप चेक करें, अगर आपने ओवुलेशन टाइम पे relation बनाया है तो वो ओवुलेशन Spoting हो सकती है। अगर पीरियड्स डेट के आसपास आप relation बना रहे हैं तो वो पीरियड्स की वजह से है, और अगर आप अपने इम्प्लांटेशन फेज़ में relation बना रहे हैं तो हो सकता है वो आपके इम्प्लांटेशन फेज़ चल रहा है, इस वजह से वो Spoting हो रही है। अदरवाइज़ Bleeding अगर हैवी है तो वो किसी बीमारी का संकेत है। तो I hope कि आप लोगों की जो क्वेरीज थी, बहुत सारे लोग कमेंट्स कर रहे थे कि हमें relation के बाद Bleeding हो रही है, ऐसा क्यों हो रहा है मैम, हमें बहुत टेंशन हो रही है, प्लीज़ बताएं। तो आप सभी के क्वेश्चन का रिप्लाई मैंने इस वीडियो में दिया है एंड I am sure कि आप लोगों को आपका आंसर मिल गया होगा और आप सेटिस्फाइड हो चुके होंगे। अगर फिर भी कुछ नहीं समझ में आया है तो उसके लिए आप मुझे कमेंट करके पूछ सकते हैं, मैं उसका रिप्लाई आपको ज़रूर दूंगी। तो चलिए मिलते हैं हमारे नए वीडियो में नई और बेहद खास जानकारी के साथ। तब तक के लिए मस्त रहिए, व्यस्त रहिए और Best Care Of Pregnancy देखते रहिए।